नमस्कार दोस्तों, स्वागत है इस नई वीडियो में। बात करने वाले हैं सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्टीरियल और एएसआई का Admit Card कैसे डाउनलोड करेंगे। फाइनली फ्रेंड जो है इसका लिंक एक्टिवेट कर दिया गया। आप यहाँ पे देख सकते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पे आएंगे तो इन्होंने जो है एक लिंक दे दिया हुआ है कि please use to link to download the admit card exam head constable ministerial in CRPF. आपको क्या करना है फ्रेंड्स, इस पे क्लिक करना है। जैसा आप इस पे क्लिक करेंगे इस प्रकार से आपको जो है यूजर आईडी पासवर्ड मांगेगा, लॉगिन करने का ऑप्शन आ जाएगा। अब देखिए यूजर आईडी पासवर्ड आपको कैसे प्राप्त होगा, देखिए ये आपको थोड़ा सा समझना होगा। अगर आपके पास यूजर आईडी पासवर्ड नहीं है तो आप फॉरगेट भी कर सकते हैं। कैसे करना है ये सब चीज हम यहाँ पे आपको बताएंगे। जिनका यूजर आईडी पासवर्ड नहीं है उनको भी मैं बताऊंगा। साथ ही साथ आपको एग्जाम सेंटर पे क्या क्या लेकर जानी है ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आप लोग अच्छे से एक बार जो है समझ लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे महत्वपूर्ण जो है गाइडलाइंस जो है इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है कि क्या क्या आपको जो है डॉक्यूमेंट्स लेकर जानी है। तो आइए जानते हैं कैसे आपको सबसे पहले एक डाउनलोड करके दिखा देते हैं, फिर मैं आपको सारी चीजों को यहाँ पे जो है क्लियर करके बताऊंगा। देखिए Admit Card डाउनलोड करने के लिए सिंपल क्या करेंगे, आप जो है गूगल ओपन करेंगे। आप जो गूगल में जाएंगे और सर्च करेंगे C R P F dot G O V dot in, वहां पे भी जा सकते हैं, लेकिन उसका वेबसाइट खुल नहीं रहा है। आप सीआरपीएफ की वेबसाइट पे आएंगे ना तो ये जल्दी से खुल नहीं रहा है। मैं आपको डायरेक्ट लिंक दे दूंगा कहां से, तो गूगल में जाएंगे, सर्च करेंगे DS helping forever search करेंगे। जैसे आप इतना सर्च करेंगे एक वेबसाइट खुलेगा, आप इसको ओपन करना है। जैसे आप इसको ओपन करेंगे यहाँ पे आपको Live Updates में जो है CRPF head constable admit card 2023 download now का ऑप्शन मिलेगा, या थोड़ा सा नीचे आएंगे ना तो Admit Card का भी सेक्शन आपको मिलेगा। देखिए यहाँ पे Admit Card का सेक्शन मिलेगा, आप यहाँ से भी लिंक पे जा सकते हैं। तो ये सबसे आसानी लिंक है, इस पे क्लिक करेंगे। थोड़ा सा आपको यहाँ पे देखिए direct download link admit card यहाँ ऑप्शन मिल रहा है, आप इस पे क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको जो है डायरेक्टली रीडायरेक्ट हो जाएंगे इस वेबसाइट पे। तो बहुत आसान है, गूगल में जाइए, सर्च करें जैसे मैंने बताया। अब यहाँ पे आपको यूजर आईडी पासवर्ड लिखना है। तो यूजर आईडी पासवर्ड क्या है, देखिए फ्रेंड्स, जब आप फॉर्म फिल किए होंगे उस समय आपको यूजर आईडी पासवर्ड मिला होगा। मैं आपको दिखा देता हूं किस प्रकार से मेल होगा। इस प्रकार से आपको जो है मेल जरूर मिला होगा, इसमें आपका यूजर आईडी है, पासवर्ड है। और देखिए आपको नहीं मिल रहा है ना तो आप एक बार जो है ना अपने मेल आईडी में जाएंगे, सर्च करेंगे सीआरपीएफ, मेल आईडी में जाएंगे, ऊपर सर्च बार में सीआरपीएफ सर्च करेंगे, आपको वो जब मेल दिख जाएगा सीआरपीएफ वाला जिसमें यूजर आईडी पासवर्ड है। तो यहां से यूजर आईडी पासवर्ड को क्या करेंगे, यहां पे जो है फिल करेंगे, देख रहे हैं ना, उसके बाद से लॉग इन करेंगे। लॉग इन करते हैं फ्रेंड्स, इस प्रकार से जो है आपकी एप्लीकेशन डिटेल्स शो होता है। अगर आप प्रिंट नहीं किए हैं तो एप्लीकेशन यहां से प्रिंट जरूर कर लीजिएगा। फिलहाल यहाँ पे देखिए ई Admit Card का एक बटन मिल जाएगा आपको, आप इस पे क्लिक करेंगे। जैसा आप इस पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको देखिए इस प्रकार से जो है पहले ही आपका एड्रेस यहाँ दिखा रहा है कि आपका जो है कौन सा पोस्ट है और कहाँ आपको जो एग्जाम देने जाना है और टाइमिंग भी क्या है, डेट कौन सा है, ये सब चीज यहाँ पे दिया हुआ है। तो एग्जाम का एड्रेस वगैरह तो आप यहाँ से भी देख सकते हैं, फिलहाल आप यहाँ पे भी डाउनलोड करके देख सकते हैं। तो ई Admit Card का एक बटन मिलेगा, आप इस पे क्लिक करेंगे, आपका Admit Card देखिए इस प्रकार से डाउनलोड हो गया। हम इसको ओपन करके सारी गाइडलाइंस को पहले समझा देते हैं, फिर मैं आपको बताऊंगा अगर आप पासवर्ड नहीं है या पासवर्ड नहीं खुल रहा है तो कैसे हम फॉरगेट करेंगे। फिलहाल हम इसे क्या करते हैं, ओपन करते हैं। तो कुछ इस प्रकार से फ्रेंड्स आपका जो है Admit Card है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, जो कि आपको सारी जानकारी इसमें दी हुई होती है, आप एक बार अच्छे से पढ़ लेंगे। यहाँ पे आपको अभी नहीं भरना है, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे साफ साफ लिखा है कि उम्मीदवार खंड यानी निरीक्षक की उपस्थिति में भरना ये सारी चीजें, तो अभी आपको नहीं भरना है, ये सब रिक्त ही आपको लेकर जाना है एग्जाम सेंटर पे। यहाँ पे आपको क्या क्या भरना होगा उस समय आप जो है, जो निरीक्षक होता है ना परीक्षा हॉल में जो परीक्षा दिलवाता है, वह उससे भी आप पूछ सकते हैं, वो आपको समझाएगा, नहीं तो आप मेरे द्वारा भी समझ लीजिए। यहाँ पे आपको जो है ये आपको हिंदी इंग्लिश में यहाँ बना हुआ लिखना है, यहाँ एक से नौ तक आपको लिखना है, यहाँ पे आपको अपना नाम लिखना है, यहाँ माता जी का नाम, यहाँ प्रॉपर एड्रेस लिखना है जैसे आप फॉर्म भरते समय एड्रेस लिखे थे। यहाँ पिन कोड लिखेंगे, ईमेल आईडी लिखेंगे, मोबाइल नंबर लिखेंगे, निरीक्षक का नाम एवं हस्ताक्षर वो वहां पे करेगा, उम्मीदवार का बाएं हाथ के अंगूठे का निशान, तो ये सब वहीं पे करना है। मैं आपको बता दे रहा हूं पहले ही, ये कुछ भी आपको करना नहीं है अभी, ठीक है ना, सब वो लोग वहां पे करेंगे। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इंपोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लेकर जानी है समझिएगा। दो कलर पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ लेकर जानी है परीक्षा हॉल में, उसको से ओरिजिनल आईडी प्रूफ, ये तो बहुत जरूरी है। ओरिजिनल आईडी प्रूफ में Aadhaar card, PAN card, voter ID card, कोई भी आईडी प्रूफ लेकर जाएंगे। दो colour copy of printed e admit card, मतलब जो आपका Admit Card है उसका दो कॉपी लेकर जानी है, ध्यान रहे फ्रेंड्स, एक कॉपी नहीं दो कॉपी। और आप जो है ब्लू या ब्लैक यहाँ पे आपको जो है पेन लेकर जाना है, यहाँ पे ब्लू बॉल पेन या paper for rough work, paper भी यहाँ पे दिया गया है, पेपर और पेन दोनों ले जा सकते हैं रफ वर्क के लिए। या वो लोग कभी-कभी क्या होता है क्या ना कि एग्जाम सेंटर वाले को स्ट्रिक्ट गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग वो लोग पेपर और पेन प्रोवाइड करते हैं, बट आप ले लीजिएगा, अगर एंट्री मिलेगा इसके साथ तो जाइएगा, नहीं मिलेगा तो वो लोग शायद आपको प्रोवाइड करेंगे। तो ये चीजें यहाँ पे आपको देखिए जो है गाइडलाइन से इतना सारे डॉक्यूमेंट्स आपको लेकर जानी है अपने साथ में। अब यहाँ पे नीचे में काफी सारी गाइडलाइंस दी हुई है, आप इसे पढ़ सकते हैं, सारी जानकारी यहाँ पे भी लिखी हुई है और आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये इंपोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स है जो आपको जो है परीक्षा हॉल में लेकर जानी है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ऑलरेडी हाईलाइटेड करके लिखा हुआ है। तो ये इस प्रकार से आप जो है क्या करेंगे, Admit Card को डाउनलोड करेंगे। सबसे पहला जो पेज है ना वही आपका ओरिजिनल Admit Card है। पहला पेज को जो है दो कॉपी आप जरूर कलर में प्रिंट आउट करवा के लेकर जानी है। अब बात आती है जिनका यूजर आईडी पासवर्ड नहीं खुल रहा है वो लोग क्या करेंगे फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पे आपको जो है अगर मान लीजिए आप यूजर आईडी पासवर्ड भूल चुके हैं, आप मेल डिलीट हो गया, कोई भी प्रॉब्लम आ गया, तो आप यहाँ पे forget user ID and password पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे बोल रहा है कि आप अपना ईमेल एड्रेस को लिखिए, तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ अपना ईमेल एड्रेस को लिख देता हूँ, जो मेरा ईमेल आईडी है यूजर आईडी के तौर पे होगा। फिर यहाँ पे फॉरगेट आईडी एंड पासवर्ड पे क्लिक करेंगे। जैसे हम इस पे क्लिक करेंगे इनके द्वारा जो है एक यूजर आईडी पासवर्ड जो है आपके मेल आईडी पे भेज दिया जाएगा। हम यहाँ पे क्या कर दिए हैं, forget user ID and password पे हमने क्लिक किया हुआ है। यहाँ पे कुछ रिस्पॉन्स हो नहीं रहा है, ऊपर में देखते हैं कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं है। एक बार और क्लिक करते हैं, नहीं हो रहा है। यहाँ पे हम एक बार लॉगिन करते हैं, लॉगिन पे भी क्लिक करने पे नहीं हो रहा है। देखिए यहाँ पे जो है फ्रेंड्स आपको थोड़ा सा समय देना होगा क्योंकि अभी सर्वर की वजह से हो सकता है कि यहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है, बट ये लोग मेल आपको जरूर किए होंगे, इस चीज का आप जरूर ध्यान रखिएगा। जब आप फॉर्म भरे होंगे तो यूजर आईडी पासवर्ड मिला होगा, लेकिन फॉरगेट करने पे यहाँ पे जो है कोई यहाँ पे रिस्पॉन्स हो नहीं रहा है अभी तक मैं यहाँ पे जो देख रहा हूँ। यहाँ पे चेंज पासवर्ड का भी एक ऑप्शन है, इसको भी देखते हैं हम। यहाँ पे चेंज पासवर्ड में यहाँ पे बोल रहा है यूजर आईडी लिखिए, ओल्ड वाला पासवर्ड लिखिए, नया। जब आपको यूजर आईडी पासवर्ड नहीं तो फिर आप नहीं लिख पाएंगे। चलिए एक ही ऑप्शन है आपके पास क्या, तो वो है फॉरगेट। फॉरगेट यहाँ पे यूजर आईडी पासवर्ड, यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस लिख के अगर ये रिस्पॉन्ड करता है तो सही बात है, नहीं तो आपको वेट करना होगा। दूसरा ऑप्शन भी है आपके पास हेल्प डेस्क। जी हाँ दोस्तों, हेल्प डेस्क पे जाएंगे आप, सीआरपीएफ की वेबसाइट पे विजिट करेंगे, हालांकि वेबसाइट खुल ही नहीं रहा है। अगर मुझे मिलता है सीआरपीएफ का हेल्प डेस्क नंबर तो मैं आपको जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा उनका मेल आईडी या उनका कॉन्टैक्ट डिटेल्स। आप वहां पे जरूर संपर्क करने की कोशिश करिएगा कि मेरा Admit Card डाउनलोड नहीं हो रहा है या जो भी आपके पास आपके साथ प्रॉब्लम है वो हेल्प डेस्क के ही माध्यम से सॉल्व किया जा सकता है। तो help desk number description box को चेक करिए, शायद वहां पे मैं डाल दूं, मैं खोज के डाल दूंगा। समझ रहे हैं फ्रेंड्स? तो उम्मीद करता हूं आपको जानकारी समझ में आ गया होगा सीआरपीएफ का Admit Card कैसे डाउनलोड करनी है और क्या क्या इंस्ट्रक्शन है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, हमें दीजिए जाए तो देखते रहिए DS helping forever. Thank you for watching, जय हिंद।